एसडीएच कालका हॉस्पिटल के अंतर्गत कोरोना संक्रमित के दो नए मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य विभाग ने दोनों कोरोना संक्रमण मरीजों को आइसोलेट करने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। सब डिविजनल हॉस्पिटल एसडीएच कालका शहर के अंतर्गत दो मामले कोरोना संक्रमित के रात को आई रिपोर्ट में बताए गए हैं। इस मामले की पुष्टि एसडीएच कालका इंचार्ज एवं एसएमओ डॉक्टर धर्मेंद्र ने की है। उन्होंने बताया कि नानकपुर सीएचसी के अंतर्गत रामपुर जंगी गांव में कोरोना संक्रमित का एक मामला सामने आया है और यह युवक 26 वर्ष का है। वहीं दूसरी ओर कालका शहर की कमला नगर कॉलोनी का है, जो अठत्तीस वर्षीय पेशेंट है। हरियाणा स्वास्थ्य विभाग की टीम अलर्ट हो गई है और दोनों कोरोना संक्रमित मरीजों को आइसोलेट करने की तैयारियां शुरू कर दी हैं।